Himalaya Quista Pro has superior protein whey. The healthy way to fitness.
High court की लखनऊ पीठ ने nikay chunav की अधिसूचना पर 20 दिसंबर तक रोक लगा रखी है। दरअसल कोर्ट में nikay chunav में ओबीसी आरक्षण को लेकर सुनवाई चल रही है। कोर्ट ने सरकार को 20 दिसंबर को जवाब देने को कहा है। हालाँकि आम लोगों के दिमाग में ये सवाल बड़ा है कि आखिर nikay chunav में क्या मामला है कि कोर्ट सुनवाई कर रहा है। ऐसे में UP Tak ने बात की याचिकाकर्ता शरद पाठक से। उन्होंने साफ-साफ बताया कि ये पेच कहां फंसा है।
उत्तर प्रदेश में हो रहे nikay chunav पर हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने रोक लगा दी है। रोक लगाने की वजह ओबीसी को आरक्षण के मुद्दे पर हाईकोर्ट ने जवाब तलब किया है। क्या है ये मुद्दा और ओबीसी के आरक्षण को लेकर किन नियमों का हाईकोर्ट ने हवाला मांगा है? हमारे साथ बात करने के लिए शरद पाठक जी हैं। शरद पाठक ने ही वो पिटीशन फाइल की है और एडवोकेट भी है हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में। सर, ये क्या मामला है, कहां पे पेच फंस गया जिसकी वजह से पूरा निक-, nikay chunav चल रहा था, अचानक से रोक लगा दी गई?
देखिए, ये अन्य पिछड़ा वर्ग के आरक्षण से जुड़ा हुआ मसला है। संविधान में जो आरक्षण की व्यवस्था दी गई है चुनाव के संबंध, संदर्भ में, अनुसूचित जातियों के लिए तो संविधान में ही व्यवस्था दे दी गई है। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए हर राज्य की विधायिका को यह अधिकार दिया गया कि वो चाहे तो अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दे। तो उत्तर प्रदेश में 27% अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया गया। लेकिन एक प्रकरण में 2010 में माननीय उच्चतम न्यायालय में ये प्रकरण गया, अन्य पिछड़ा वर्ग का आरक्षण वहां पर चैलेंज हुआ था। तो वहां पर माननीय उच्चतम न्यायालय ने ये कहा कि अन्य पिछड़ा वर्ग की हर राज्य में स्थितियां अलग-अलग हैं और आप ऐसे ही एक कलम से खाली सीधे आरक्षण नहीं दे सकते, उसको देने के पहले आपको कुछ एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, उस एक्सरसाइज को करने के बाद ही आप आरक्षण करेंगे। पर वो 2010 का जजमेंट था, ऐसे रहा। फिर 2021 में एक महाराष्ट्र का एक जजमेंट आया विकास गवली के नाम से, उसमें माननीय उच्चतम न्यायालय ने इस पर बड़ा सख्त रुख, रुख लिया और एक ट्रिपल टेस्ट का एक फार्मूला ले डाउन किया कि आप एक डेडिकेटेड कमीशन बनाएंगे, कमीशन, अ, उस राज्य में वह अन्य पिछड़ा वर्ग की क्या शैक्षणिक आर्थिक स्थिति है उसका अध्ययन करेगा और उन्हें आरक्षण की आवश्यकता है कि नहीं है इसका अध्ययन करेगा, और फिर अगर आवश्यकता है तो आरक्षण इस प्रकार से दिया जाएगा कि टोटल आरक्षण 50% से ज्यादा ना हो। तो ये ती-, ट्रिपल टेस्ट की गाइडलाइंस उस केस में आई और ये कहा कि इसको कराने के बाद ही आप अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण देंगे। फिर 2022 में एक नया जजमेंट आया, अ, महाजन के नाम से है, अनुपम महाजन के नाम से है, और उसमें माननीय उच्चतम न्यायालय ने कहा कि ट्रिपल टेस्ट अगर आप नहीं करते हैं तो आप बिना आरक्षण दिए अगर आपको चुनाव कराना बहुत जरूरी है तो आप ओबीसी की सीटों को जनरल सीट में काउंट करके चुनाव करावें और अगर ओबीसी को आरक्षण देना चाहते हैं तो ट्रिपल टेस्ट करके ही आरक्षण दें। यह जो हम पीआईएल हमने दाखिल किया, इसमें ये जो बिंदु उठाया गया तो माननीय उच्च न्यायालय ने इस पर संज्ञान लेते हुए राज्य सरकार से पूछा कि क्या आपने उच्चतम न्यायालय के परिप्रेक्ष्य में ट्रिपल टेस्ट किया है या नहीं किया। तो राज्य सरकार को अभी जवाब देना है और तब तक के लिए रोक लगा दी गई चुनाव पर।
जो ट्रिपल टेस्ट एक शब्द आ रहा है, ये ट्रिपल टेस्ट क्या है? ये ट्रिपल टेस्ट किस तरीके से, मतलब ये नाम और ये किस तरीके से सरकार तय करेगी?
जैसा कि मैंने बताया कि विकास गौली के जजमेंट में उच्चतम न्यायालय ने ट्रिपल टेस्ट का फार्मूला ले डाउन किया और उसमें यही कहा कि एक डेडिकेटेड कमीशन बनाया जाएगा और वो सर्वप्रथम उस राज्य की अन्य पिछड़ा वर्ग की शैक्षणिक आर्थिक स्थिति क्या है।
वो जो ट्रिपल टेस्ट का जो फॉर्मूला, वो ट्रिपल टेस्ट मतलब तीन लेयर पे कहां से इसका मूल्यांकन होगा? इसका मतलब यही कि कहां से मूल्यांकन करेंगे ये लोग?
वही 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 ठीक बात, मैं वही बता रहा था कि उच्चतम न्यायालय ने यही कहा है कि ये सबसे पहले एक डेडिकेटेड कमीशन आप बनाएंगे। वो डेडिकेटेड कमीशन नंबर एक ये परीक्षण करेगा कि कितने उसमें अन्य पिछड़ा वर्ग की शैक्षणिक आर्थिक स्थिति क्या है, दूसरा उन्हें क्या आरक्षण की आवश्यकता है, और तीसरा क्या आरक्षण इस प्रकार से दिया जाए कि 50 परसेंट की लिमिट को क्रॉस ना करे। ये है ट्रिपल टेस्ट।
एक सवाल ये भी आता है कि उत्तर प्रदेश में जो अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी जिनकी बात हो रही हो उसका कमीशन आयोग जैसे है नहीं, तो क्या इसका कोई इफेक्ट पड़ेगा कि वो जो कमीशन जिसकी ट्रिपल टेस्ट की बात कर रहे हैं वो अलग होगा इससे? ये एक बड़ा सवाल लोग जानना चाहते हैं।
हाँ, ये एक प्रश्न है, बड़ा रोचक प्रश्न है कि जो बैकवर्ड कमीशन है क्या ये वही कमीशन है जो उच्चतम न्यायालय ने कहा है? ये तो राज्य सरकार को निर्णय लेना है कि जो उच्चतम न्यायालय ने डेडिकेटेड कमीशन की बात विकास गौली के जजमेंट में कही और कृष्णन के जजमेंट में कही, तो राज्य सरकार चाहे तो नोटिफिकेशन के माध्यम से पिछड़ा वर्ग आयोग जो यहाँ पर कार्य कर रहा है उसको यह कार्य करने के लिए उच्चतम न्यायालय के निर्णय का अनुपालन करने के लिए चाहे तो नोटिफिकेशन करके आदेश जारी कर सकता है और इसी कमीशन से कार्य करा सकता है, या चाहे तो एक अन्य नया डेडी
मतलब वो डेडिकेटेड अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के लिए अलग से।
एक कमीशन दूसरा भी बना सकता है। ये तो राज्य सरकार के ऊपर है।
तो अब इस मामले में राज्य सरकार की तरफ से का, क्या कहा गया है और 20 तारीख को जो मुकर्रर की गई है डेट, उस पर आपकी तरफ से अभी तक क्या कहा गया?
राज्य सरकार ने अभी तक तो समय ही लिया है उच्च उच्च न्यायालय को बताने के लिए, और अभी फिर तीन दिन का समय ही लिया है काउंटर के लिए। तो अभी कुछ इन ब्लैक एंड व्हाइट तो कुछ आया नहीं राज्य सरकार की तरफ से, देखते हैं क्या आता है।
तो जो ओबीसी को आरक्षण देने की बात है, क्या ये ट्रिपल टेस्ट का फॉर्मूला अभी उत्तर प्रदेश के nikay chunav में लागू किया गया है कि नहीं?
नहीं लागू किया गया। यही तो जानना चाह रही उच्च न्यायालय यही तो जानना चाह रहा कि आपने बिना लागू किए कैसे आरक्षण दे दिया उच्चतम न्यायालय के निर्णय के खिलाफ जाकर के। यही तो जानना चाह रहे, यही तो प्रश्न है, मूलभूत प्रश्न यही है।
मतलब हम ये मान के चलें कि जो nikay chunav को उत्तर प्रदेश में माहौल था, उस माहौल पर अभी हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच की नजर है और उस माहौल को भी ठंडा कुछ वक्त के लिए माना जाए।
नहीं, ठंडा बिल्कुल ना माने, क्योंकि उच्च न्यायालय ने एकदम साफ शब्दों में पिछली तारीख पर कहा कि हम यह नहीं कि दोनों पक्षों में से किसी को यह नहीं परमिट करेंगे कि चुनाव को डिले किया जाए, न तो राज्य सरकार को और न ही याचीगण को। तो माननीय उच्च न्यायालय इस बात से बिल्कुल सख्त रुख में है कि चुनाव जल्दी कराए जाए, ठंडा नहीं होने देगी मुद्दे को। <laughs> हमें लगता है बीस को कुछ फैसला हो जाएगा।
उम्मीद है कि 20 तारीख को डायरेक्शन आ जाए।
हाँ, हमें लगता है कि हो जाएगा फैसला।
धन्यवाद। ये थे हमारे साथ शरद पाठक जी, जो पिटिशनर हैं इस पूरे केस के भी, जिन्होंने पिटीशन फाइल की थी। अब सरकार की तरफ से जवाब दाखिल होना है।